लोग बोलते बाबाजु तुम नोजवानों को भड़काते हो तो क्यों नोजवानों को एक बहुताओ पूरे देश के इतिहास में आज तक एक भी 50 साल के बुजुर्ग का नाम बताओ जिसको फांसी हुई हो हुई क्या एक का नाम बताओ यह दिल्ली में बेट कर चिला रहे ह लेकिन एक का नाम बताओ जिसको फांसी दी हो अंग्रे जोने को लाठी नहीं खाई डंडे नहीं खाए केवल मक्षन और अंडे खाए हैं लेकिन समस्या है इस देश का नोजवान भगसिंग क्यों नहीं बनना चाहता इस देश का नोजवान श्रिवाजी क्यों नहीं बनना चाहता इस देश का नोजवान फासी क्यों नहीं खाना चाहता नोजवान को गाली देना असान है लेकिन जिस भगसी ने फासी खाई, उसके नाम से हमने सोका नोट का चितर नहीं छापा हमने शिवाजी के नाम से 50 का चितर नहीं छापा और सामप्रदाइक ता की बात नहीं है यह शिवसना की मंच से खड़े होकर कहना चाहता हूं इस बात को अश्फाक उल्ला की कुर्बानी भूलना हम पाएंगे क्योंकि लोग सीधा अरूप लगाते हैं तुम तो मुसल्मान जी खिलाब हो तुम साम प्रदाइक हो तो एक बात कहना चाता हूँ आज इस पुर्णी तिती के असर पर कि अश्फाक उल्ला की कुर्बानी भूलना हम पाएंगे जब अश्फाक उल्ला खान लड रहा था आज़ादी के मेदान में तो मुल्लो ने समझाया था कठ मुल्लो ने अरे अश्फाक क्यों इसके लिए जान देते हो तुम तो मुसल्मान हो तो अश्फाक उल्लाखा ने कहा था कुछ आर्जू नहीं है बस आर्जू यही है रख दे कोई जरासी खाके वतन कफन में मर गया अश्फाक उल्लाखा लेकिन यह मुसल्मान के नाम से वोट लेने वालों ने आज तक अश्फाक उल्लाखा के नाम से दस रूपे का नोट नहीं चलाया इस देश की लड़कियां जूट मत बोलना पूछना अपनी बच्चियों से क्यों लव जिहाद के चक्करे फज जाती हैं लक्ष्यू भाई नहीं बनना चाती जीजा भाई नहीं बनना चाती केट ने केप बनना चाती दीपी का पादू कौन बनना चाती क्यों क्योंकि जिसने नोट भगत सिंग के नाम से चला है या ना चला है हमारे विलों में छपना चाहिए या नहीं कितने लोग तैयार है तैयार हो एक बात क्यों आप लोग जानी रहे वापस यार मैं चक्रव 25 परसेंट निकल जाओं निकलोगे क्या अच्छा सुनो देखो एक वावत हूं जब भ लगता हूँ तो लोग बलते हो और जब अमेरी कंगे आपने आपने आखे खोल दी तो कारण समझना दोस्तों जब महत्मा गंडी ने लाड़ इर्ण से बात चिछत की थी समझोता हुआ था तो लोगों ने कहा था महत्मा जी भगत सिने किसी जान नहीं लिए संसत्भवन के कोने में बम फेका है किसी व्रेक्ति पर नहीं फेका आप भगत सिंग की माफे के लिए बात करो शर्त रहो भगत सिंग को माफ करो तो महातमा गांदी ने कहा था यह भगत सिंग्ग यह अश्फाक उल्लगा यह क्रामतिकारी आतंक वादी है तो में भी एक बात करना चाहाँ की निस्क बढ़ की थातन का ळाओ चाहिए तो अब चाहिए तो जोनर अउत्वर कि वेलीका保क चाहिए विए के नाम के वी टिकल जाना जितन लेकिन कम से कम और किसी को मारो मत मारो अपने स्वार्थ को मार लेना जब कभी वोट देने जाओ तो जाती देखकर वोट मत देना